Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी एक सीरीज़ चल रही थी बेसिक टर्म्स की। तो दोस्तों उसमें 46 टर्म्स हैं और हम लोग जिसमें से 20 टर्म्स अपने पहले वाली वीडियो में कवर कर चुके हैं और आज हम लोग उसके आगे के 10 टर्म्स पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आज हम लोग कौन से टर्म्स को कवर करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, आज जिन 10 टर्म्स को हम लोग कवर करेंगे वो है beach, mountain, fjord, strait, channel, peninsula, geysers, desert, oasis and mesa. तो चलिए दोस्तों बीच के साथ शुरू करते हैं। नाउ 21 नंबर पर आता है beach. A beach is a narrow gently sloping strip of land that lies along the edge of an ocean और अ लेक। तो दोस्तों बीच तो आप सब लोगों ने देखा ही होगा, असली में नहीं तो टीवी में तो ज़रूर देखा होगा। तो दोस्तों ज्योग्राफी में बीच को डिफाइन किया जाता है एक जेंटल स्लोप से जो कि ओशन या फिर लेक के किनारे बनी होती है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पिक्चर लगा रही हूँ, आप लोग उसमें देख के आराम से समझ सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स 22 नंबर पर है mountain. A mountain is a large land form that rises above the surrounding land in a limited area, usually in the form of a peak. A mountain is generally considered to be steeper than a hill. Mountains are formed through tectonic forces और वॉल्केनिज्म। सो फ्रेंड्स, ज्योग्राफी में माउंटेन को ऐसे डिफाइन किया जाता है कि एक एरिया में अगर उसका थोड़ा सा पार्ट उभरा हुआ होता है, मतलब ज़मीन के लेवल से अगर वो हिस्सा ऊंचा होता है, यूजुअली एक पीक की फॉर्म में, तो उसको माउंटेन कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, हम लोग हिल के बारे में पहले पढ़ चुके हैं। तो दोस्तों हिल की जो साइड्स होती हैं वो थोड़ी स्लोपी होती हैं, लेकिन जो माउंटेन की साइड्स होती हैं वो स्टीपर मतलब खड़ी होती हैं। और दोस्तों माउंटेन जो है वो टेक्टोनिक फोर्सेस की वजह से बनते हैं या फिर वॉल्केनिक इरप्शंस की वजह से भी फॉर्म होते हैं। जब दोस्तों दो टेक्टोनिक फोर्स आपस में टकराती हैं तो माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है। नाउ फ्रेंड्स तीसरे नंबर मतलब 23 नंबर पर आता है fjord. A fjord is a long deep narrow body of water that reaches far inland. Fjord are often set in a U-shaped valley with steep walls of rock on either sides. Fjords are found mainly in Norway, Chile, New Zealand, Canada, Greenland and the US state of Alaska. तो दोस्तों खाई तो आप सब लोगों ने देखी ही होगी। तो दोस्तों खाई जो होती है बेसिकली उसको ही fjord बोलते हैं। लेकिन फ्रेंड्स वहाँ पर पानी होना ज़रूरी है और कभी-कभी ये माउंटेन्स की वैलीज में भी बन जाते हैं दोस्तों, और ये ज़्यादातर यू शेप वैली में ज़्यादा देखे जाते हैं। और दोस्तों दोनों तरफ इनके जो है स्टीप साइड्स होती हैं रॉकी माउंटेन्स की, और ये जो होते हैं बहुत ज़्यादा गहरे होते हैं। और दोस्तों ये ज़्यादातर Norway, Chile, New Zealand, Canada, Greenland और यूएस में ज़्यादा पाए जाते हैं। नाउ फ्रेंड्स 24th नंबर पर आता है strait. A strait is a naturally formed narrow typically navigable waterway that connects two large bodies of water.
Most commonly it is a channel of water that lies between two land masses. So friends, strait एक पतली वाटर बॉडी को कहते हैं जो कि दो बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज को आपस में कनेक्ट करता है। और दोस्तों एक ये एक वाटर का चैनल होता है जो कि दो लैंड मासेस के बीच में प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों इसी के साथ 25 नंबर पर आता है channel. A channel is a wide strait और waterway between two land masses that lie close to each other. तो दोस्तों स्ट्रेट और चैनल में कोई फर्क नहीं होता है, ये दोनों ही ज़्यादातर सेम जैसे दिखते हैं और सेम ही होते हैं, बस इनका नाम अलग-अलग है। ये भी एक वाटर बॉडी होती है जो कि दो बड़ी वाटर बॉडीज को आपस में कनेक्ट करती है। तो दोस्तों चैनल और स्ट्रेट में बस ये फ़र्क है कि जो स्ट्रेट होते हैं वो नैरो होते हैं, मतलब वो बहुत पतले होते हैं, लेकिन जो चैनल होते हैं वो वाइड होते हैं, मतलब चैनल वाइड होते हैं, चौड़े होते हैं और स्ट्रेट पतले होते हैं। नाउ फ्रेंड्स 26 नंबर पर आता है पेनिनसुला। दोस्तों पेनिनसुला तो आप लोगों ने ज़रूर सुना ही होगा क्योंकि हमारा जो इंडिया है वो भी एक पेनिनसुला है। तो चलिए दोस्तों इसकी डेफिनेशन सबसे पहले पढ़ लेते हैं। A peninsula is a piece of land that is almost entirely surrounded by water but is connected to the mainland on one side. तो दोस्तों ज्योग्राफी में पेनिनसुला एक ऐसे लैंड पीस को कहते हैं जो कि चारों तरफ से वाटर से ढका हुआ होता है लेकिन एक तरफ से लैंड से कनेक्टेड रहता है। मतलब जो आ, हिस्सा लैंड का तीन आ, तीन तरफ से वाटर से घिरा हुआ होता है दोस्तों और एक तरफ से लैंड से कनेक्टेड होता है, उसी को पेनिनसुला कहा जाता है। नाउ फ्रेंड्स 27 नंबर पर आता है geyser. A geyser is a vent in Earth's surface that periodically ejects a column of hot water and steam. Even a small geyser is an amazing phenomena. However, some geysers have eruptions that blast thousands of gallons of boiling hot water up to a few hundred feet in air. So friends, अर्थ की सरफेस में कुछ होल्स होते हैं जो कि time to time hot water और स्टीम को रिलीज करते हैं बहुत ज़्यादा तेज़ी से। तो दोस्तों अगर एक छोटा सा गीज़र को भी आप लोग देखोगे तो वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगेगा क्योंकि फ्रेंड्स उसमें से जो स्टीम और हॉट वाटर निकलता है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से निकलता है और कई फीट ऊपर तक जाता है एयर में। तो दोस्तों कुछ गीज़र ऐसे भी देखे गए हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा water, thousands of gallons water को जो है हवा में उछाला है। और दोस्तों इन गीज़र्स का जो हॉट वाटर था वो कुछ hundred years, I am sorry friends, कुछ हंड्रेड फीट हवा में ऊपर ट्रैवल किया था। सो फ्रेंड्स ये एक छोटे वॉल्केनो की तरह ही होते हैं, बस इसमें लावा की जगह हॉट वाटर और स्टीम निकलता है। नाउ फ्रेंड्स 28 नंबर पर आता है desert. In geography a desert is a landscape form और region that receives very little precipitation.
Generally, deserts are defined as area that receive an average annual precipitation of less than 250 mm, मतलब 10 inches. So friends, desert basically वो एरिया होता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा कम प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश होती है। तो दोस्तों जनरली डेजर्टेड एरियाज को डिफाइन किया जाता है जहाँ पर 250 mm से भी कम प्रेसिपिटेशन मतलब रेन होती है दोस्तों, मतलब 10 इंच से भी कम जहाँ पर रेनफॉल होती है उस एरिया को डेजर्ट कंसीडर कर दिया जाता है। और यहाँ पर दोस्तों सैंडी सॉइल ज़्यादातर देखने को मिलती है। सो फ्रेंड्स 29 नंबर पर आता है ओएसिस, जो कि एक यूनिक सा टर्म है। An oasis is a unique water landform surrounded by desert. It has a water source underground and supports vegetation and animal life. So friends, oasis एक ऐसा लैंडफॉर्म है जो कि डेजर्ट में प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों आपने डिस्कवरी या फिर और भी दूसरे चैनल्स में देखा होगा कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा डेजर्टेड कंडीशंस होती हैं वहाँ पर कहीं-कहीं पर वेजिटेशन भी पाया जाता है और वहाँ पर छोटी सी लेक और थोड़े से ट्रीज भी देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों डेजर्ट में कुछ ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पर अंडरग्राउंड वाटर सोर्स मौजूद होता है। तो दोस्तों उसी पानी अंडरग्राउंड वाटर की वजह से उस ज़मीन में नमी आ जाती है जो कि वेजिटेशन को सपोर्ट करती है और उसी की वजह से वहाँ पर ग्रासेस और ट्रीज हो जाते हैं जिसकी वजह से वहाँ पर एनिमल लाइफ भी पॉसिबल होती है। नाउ दोस्तों लास्ट में आता है mesa. Now, a mesa is a flat-topped mountain or hill. It is a wide, flat, elevated landform with steep sides. Mesa is a Spanish word that means table. Spanish explorers of the American Southwest, where many mesas are found, used the word because the tops of mesas look like the tops of tables. So friends, mesa एक ऐसा लैंडफॉर्म है जो कि एक टेबल की तरह दिखता है। तो दोस्तों प्लेट्यूज जो होते हैं उनके ही छोटे फॉर्म को मीसा भी कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, ये एक एलिवेटेड फ्लैट टॉप माउंटेन होता है, मतलब एक उठी हुई ज़मीन का टुकड़ा जो कि ऊपर से एकदम फ्लैट होता है और उसकी साइड्स स्टीप मतलब खड़ी होती हैं, जो कि देखने में एक टेबल की तरह दिखता है। सो फ्रेंड्स, इसीलिए इसका नाम स्पेनिश वर्ड पर रखा गया है। एक स्पेनिश वर्ड है मीसा, उसी को जो है टेबल आ, कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, इसका नाम मीसा इसीलिए रखा गया है क्योंकि इसका जो टॉप होता है वो एकदम टेबल की तरह दिखता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको सारे टर्म्स अच्छे से समझ आए होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ज्योग्राफी के किसी भी टॉपिक पर नोट्स चाहिए तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर अदर लिंक्स को चेकआउट भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं इसी तरह हर टॉपिक पे नोट्स बनाती हूँ और उनको अच्छे से एक्सप्लेन भी करती हूँ। सो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर विजिट करके और भी वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको मेरी अपलोडेड वीडियो सबसे पहले मिल सकें। बाय।